मतवान अप्रमान हर खान मान की नुआन माने हैं देर ना लगा वई पर गुरु साहिब जी ने शेती देना गल पकड़ ली ते गुरु साहिब जी जी में उपड़ा हुदा ये ने पांदा जी उद नी पड़दे ने जो दो देखिया ना थोड़े दिना दे विच बस कुझी ही समय दे विच क्योंके उस्ताद ते उस्ताद ही है ना उनू पता लग जान दा वड्यारतियां बलबे के भी आप बच्चा पढ़ सकते आप नहीं पढ़ सकते ईए बच्चा शेती गल पकड़ दे आहीं नहीं पढ़ सकता उस्ताद जो हुए है ज्या टीचर ते ते उने गैसलाया की पाई साहब जित लिखते ने ने कहें दे जान मत बान प मान खुश हो के मंच उनमान ला ला लिया कैस ला ला लिया कैंदा ए देख ना लगा ए देर ना लगावे कैंदा मना जड़ा बच्चा ना गुरु नानक साहिब जी तो पाव ए बच्चा छेती से खलाएगा ए पढ़ना बहुत छेती से खलाएगा बाकी दे बच्चे जिनी द प्रव पड़े आये ने इता सिर्फ पिता जी दी तसली हो रही है इता सरफ देखनुएं लगरे आए गुरु नार्ग साहब सचे पाश्चा तक बच्पन जानमतों गुरु ने अबतार तो गुरु ने गुरु दा मतलब होंदा है जिड़ा ग्यानदा दाता है ते मारा चचे पाच्छा चलो केंदे लिदे कि लाच बैठे ने पड़ लगे ने पांदा उनांदे रंग टंग तौर तरीके देखके अंदाजे ला रहे हैं भी छेती सिख लाएगा छेती बड़ लबेंगा पड़ें तात कालतान पायो हैं विसाल बाल भलो मत साल तो लियांकी को मेरा बच्चा पढ़ना लेखना चंगा साथ बताव लाउन से गया ना उतने मात्रा मान सथकार विशेस तौरते भी करांगा हुन पांदा जी नू एदा भी ये पड़ा तात काल तान पायो हैं विसाल केंदे छेती पड़ लेख जाएगा पिता जी खोश होनंगे मेंनू ब साल पला मात साल तुल जांको ना पावई केंदे ए अकल दा निराकार है ए बड़ा स्याना बच्चा है समझदार है बड़ी पकड़ा हैगी है दी ए होज्या बच्चा शायद पहले बच्चे हैं जो कोई भी नहीं और ओ जो सोच रही हैं विलकुल सही है ना था ए होज्या बच्चा बांदाजी को ले पढणा आया ते ना कोई मुढ के पढण गया हो जेडी बड़ाई गुरु नानिक ने करनी हैं जेडा कोछ गुरु नानिक सहावने सिखना से खावना हैं आपा बाच रहे हैं कहन लगे पांदा अपने साब नालो नू पढ़ाँ दे गुरु सह पांदा जी चलो रोज रो जो भी उन्ना नूं पड़ाउंदे ने जो सिखाउंदे ने इक दिन पांदा जी ने जो पड़ाया सारे बच्चया ने बढ़ ले हैं जो उन्ना मतलब बेड़े वेच लिड़ा सी आ गया ने बापस फिर हर खाए माई अंक मैं बसाई लए भुजियो पड़ियो कैसे पैड़ा अंध न लायो है के बसाइ माता जी ने की किता हेर फुटर नो देखके हर खाए बहुत खोश हुए मेरा पुटर बढ़ं के आए माई अंक मैं बसाई गोदीच ले ले लिया माता पुर्फ दीने गोदीच लेके और प्यार नाले खोशोंदेने नाले पुछ देने बुजयो पड़ेख़ा कैसे पेड़ा आनन अलायो है केंदे पुत्र के में पड़ाई किती की पड़ेया की सिखेया जी लगेया माता खुश होके लेके अपनी गोदवेच बाले गुरु नानक देवजी महराज नू पुछ दे हान खाए अनरैन पून की निसुक सैन तब जाको कब पहना हीरे चैन मान पाय है थाए अनरैन चलो उनन जिमें दसेया परशादा पाणी शक्या क्यों कोई शामा होगी है स्विरदे गैने पड़के आये ते शामा होगी है चलो दो-चार होरे दरू मढटिया मुटी अंगलांबाता हो या खेड़े परशादा पाणी है अन पाणी शक्या ते फिर इन दे मांच रंचक मात्र भी डर नहीं है पाऊ नहीं है सबों सारें दे डर पाऊ दूर करन वाले गुरू नानक देव जी महाराज ने अज माता जी देखोड़ों परशादा पणे शक्याते अराम कर लगे जी पई जाब पूर कालू लेके पांदे उर गयो सुनी नुत गौरता तेरा देहर खायो है सबेर हुई माराज सपरच अज माता जी ने सबेर चावा नर फेर ठाया नुँवाया तो आया चलो जिमें कप्ड़े पायो त्यार कीता कैंधे पिता कालू जी लैके गुरू नानक देव जी माराज नूर पहलना दी तरह कालू लैके पांदे और गयों प्यारव करता माता जी ने खुशी-खुशी लाएके पिता जी खड़के उंगल अज फेर चले ने पड़ाउन वास्ते स्कूल सड़न वास्ते जा पांदा जी कुले सुनी नो तो गौर तात रेदा हर खायो है कैन लगे जो दों गये न ते उथे पांदा ज जाके मिले पांदा जी ने जमें उन्हें समझ लेया सी दर्जा लाया सी उनना जाके सारी गल दास्ती पिता कालू जी कहने लगे सुनी नो तो गौर तो अट्डा जड़ा पुत्तर है न कहने दे बड़ा च्छेटी पड़ जाएगा एस मतलब बड़ा गाले नूपक्रन वा हकारलीन बालन ते जुदा कीन लिखे हूं की सीथ दीन ने हकारली उनना क्या भी मैता जी तोड़ा पुत्तर बड़ी शेटी पड़ जाएगा बहुत गल नू समझ दा पकड़ दा गल जड़ी सुन लेंदा एको बारी जड़ा सुनके उनू जड़ा सी समझ रख दा एस सारी यांगलना क्या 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 पंदा खोश हो गयां पंदे ने हकारलीन बालन ते जुदा किन ते पंदा जी ने न कोले बुला के ने बखरा करके थोड़ा लेखे हूंको सीख दी नान को सुजान को थोड़ा जा एक हुंधा भी आगासे पकभाद नहीं नू कहा सकते जड़े बच्चे छेती गल पकड़ना उन्हानु फेर सबकी भी शेती देना पाएगा जड़े कई तले हुंदेने कई थोड़े मतलब यहां कालो बई डाले जे हुंदेने उन्हा प्रवाबतों के मैं तक लियांदा जिनननु पासे करके ना के लगे सीख दीन नान को सुजान को तूशनीक पहे पांदा बार बार कहें अगे लखे देने के दे बाच कैसे तूना बोले आज सुने देना कान को अज जो पड़ा इपड़ा हुं लगे ने आज जो ननु के लगे ने गुरु नानक देव जी मारा चुपने सुने यो थोड़ा तूशनीक पहेदा अर्थुन्दा चुप हो जाना बिल्लकुल चुपने गुरु साहिब जी आज कल वांगनी सारा कुछ हो रहे आज थोड़ा बकरा पंदा बड़ा है रहान है दीए की गल होई कल ता चर्र चर्र बोलदा से कल ता जड़ी गल कहने सी पिछे उचारन करदा से कल ते बड़ा तेस तंगने नाड़ा एक कोई देन चुमाने हो गया ते उनना ने फिर जड़ों दो चार पंज बर यह ऐसा आखिया गुरु साहिए कुछ नहीं बोले जिमें पाईसा भी लिखे देने हुब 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 संजा करें कैंदे कैसे तू ना बोला आज सुने देना कान को पंदा जी नहीं आखिया ना ता क लगा गलत चौणदें का ओर देके कन देके मतलब कन करके गलनूं गहराईज नहीं ले रहे हैं धू जाते ना तू कल वंग कुछ बोल दें बोलाएं तू कैसे तू नहीं बोला आज आज की हो गया हुंदा भी हैसा कई बारी बच्चों दा पर जो झूँ ले जो जो ले जा करके कहले कि पहला थे बड़ा शेती देनार तेजी देनार गालनों समझदा साथ हैं पर हुनेटी से चिकी हो गया आज बोलदा भी नहीं है कोई गाल मेंनु तयाओ लागता जी में ते आंदे के सुनदा भी नहों चलो पांदा जी कह रहा है हां ना पलीविद काल पैड़े प साल कलता बड़े सोने पहाड़े पड़े उसारा कुछ चंगी तरीके दिना तुम मतलब हार गालनों सुनदा साथ पड़दा साथ हैं पर आज की हो गया है तैसे अब पड़ो हे रो और लरकान को लरकान ना मतलब लड़किया ने और लिड़े बच्चे बैठे ने लड़के पर गुरु नानक देव जी चुपने कुछ भी जवाब नहीं दे रहे ना कथा दे मताबक उदी गलवाल कुछ गोर कर दे हना हो वैं बड़ो जाव पड़ियो का जया वैताव अब खिलन मैं जीयो तेरो खाईशू शकान को गुरु साहब जो तो कुछ भी ना बोले पाई स अब जी दे उनसार केंदे पांदा जीने तो तक आखता है कहने लगे देख जे तुन ना पड़े है ना अंगल नो सुने ना समझे है कहने जाद रखी हो वैं बड़ो जब जदो बड़ा हो जाएंगा ते पड़ियो का आज आवैताव ते ते तेरे पड़ाई काम मावेगी जे तुन पड़ लेंगा तो सच है हुँँँपड लेंगा तो बड़ाई काम मा जाएगी समझ जाएगा स्याना हो जाएगा पर नहीं ता जे हुँँँदा जे मास्तरे हा पड़े हो का आज आवैताव खिलन में जीयो ते खाये शूश कान को जे खेड के समा लगाता ना सोटियां भी खानियां पहनेगी मतलब तेनों नुक्सान अटके ते सच है एसे करके आपके कहने अभी बच्चेया नों बच्चपन दे वेचे जे कुट मार के कूर का अपके भी यो समझ देने ते समझ आ देना चाहिए था तांकि अगे बड़ियां मारा तो बच्चा अगे जाके नों मार खानी पेंदी ते एस करके पाइसाब जी कहा रहें ने भी तुसी पड़ो तो आड़ी पड़न दी उमर है तुसी कल वांग नी पड़ रहे हैं जे होन खेड़न चो बान बाहर ना ले आंदा फिर कितना नुक्सान होवेगा समझा रहें ने जोड़ दे तेरे ने भी पड़ना करो सिखना करो